Hello everyone, let's start with this question. Question में बोला गया the selling price of an article is four time its cost price. जो selling price है वो cost price के फोर टाइम है। तो पहले सीपी को लेट कर लेते हैं। सीपी कितना है हमारा? एक्स। तो एसपी कितना हो जाएगा इसके? फोर टाइम, फोर एक्स हो गया। अब प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है? एसपी माइनस सीपी। बोला गया है अगर selling price को रिड्यूस कर देते हैं थ्री हंड्रेड से, तो एसपी है कितना? फोर एक्स। इसको रिड्यूस कर रहे हैं कितने से? थ्री हंड्रेड से, तो माइनस करेंगे। सीपी कितना है? एक्स। तो प्रॉफिट कितना हो जाता है? टू फिफ्टी परसेंट। अब ये हमारी क्या है? नॉर्मल वैल्यूज, और प्रॉफिट की वैल्यू हमें किस में दे रखी है? परसेंटेज में। तो हमें इसको भी किस में कन्वर्ट करना होगा? नॉर्मल वैल्यू में। अब प्रॉफिट होता किस पे? सीपी पे। तो सीपी का कितना हो रहा है उसे? टू फिफ्टी परसेंट। तो सीपी है कितना? एक्स। एक्स का टू फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ कितना आ गया? Five x by two, three x minus three hundred. X x वाले को सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? Minus x is equals to six hundred. तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई है? Six hundred. So cost price कितना है? Six hundred. आंसर।